Hello everyone, सो जैसा कि मैंने ऑलरेडी इस चैप्टर का Part-1 बना रखा है और due to some technical error मुझे वो वीडियो को इंटरप्ट करना पड़ा और इस वीडियो में मैं Chapter-5 Class-11 की BIHAR BOARD की जो बुक है उसके Chapter-5 को मैं आगे कंटिन्यू करूंगा इस वीडियो में। तो प्लीज़ मेरे साथ बने हुए बने रहिए लास्ट तक। तो अभी जो पैराग्राफ मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिया था, फोर्थ पैराग्राफ उस चैप्टर का, है ना, वो मैं फिर से थोड़ा आपको रिव्यू करा देता हूँ ताकि हम आगे कंटिन्यू कर सकेंगे। तो बिना देरी किए मैं शुरू करता हूँ आज की वीडियो। तो जो कि हम पढ़ रहे थे, है ना, The Scientific Point of View, इस चैप्टर में हमने बहुत कुछ जाना है कि आखिर हमें क्यों हमें Scientific Point of View से किसी चीज़ को सोचना चाहिए और उसको हर बार इमोशन से ना जोड़कर इस दूसरे नज़रिए से भी देखना चाहिए, क्योंकि उसका ओहदा अलग ही होता है और इस तरीके से जीवन जीने का तरीका भी आपका चेंज होगा। तो वो सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी थी, कहाँ पे कैसे क्या करना है। अब हम इसमें क्या करेंगे, इस पैराग्राफ में जो लिखा था उसके बारे में मैं थोड़ा फिर से आपको डील करता हूँ। तो यहाँ पर बताया जा रहा था कि जो साइंटिस्ट होते हैं उनका एटीट्यूड जो है ना एक तरीके से, अ, मिक्सचर होता है प्राइड और ह्यूमिलिटी का, है ना। उनको गर्व फील होता है, उन, उनमें विनम्रता होती है। वो सारी चीज़ें हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि वो किसी मतलब निष्पक्ष भाव से हर एक चीज़ को मतलब जांचते हैं, परखते हैं और उसका रिजल्ट देते हैं। वो ऐसी पुरानी धारणाओं को लेकर नहीं जीते जैसे आज के लोग भी जीते थे, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि आगे मैंने यहाँ तक इंक्लूड किया था कि the solar system turns out to be a group of bodies rather small in comparison with many of their neighbours and executing their movements according to simple and easily intelligible laws. तो इसमें यही बोला जा रहा था जो हमारा सोलर सिस्टम है, सौर मंडल है, उसमें बहुत सारे ग्रह हैं और वो आपस में, अ, मतलब एक दूसरे के पड़ोसी ही होते हैं। तो वहाँ पर भी एक तरीके से, अ, वो कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल वहाँ पे नहीं है, वो भी एक तरीके से सिंपल और बेसिक जो लॉज बनाए गए हैं साइंटिस्ट के द्वारा, जो उन्होंने, अ, जांचा है, परखा है साइंटिस्ट ने कि हाँ ऐसी चीज़ें हो रही हैं इसलिए ये सिद्धांत यहाँ लागू होता है, तो उन सारे बेसिक लॉज पे ही वो चुपचाप वर्क कर रहे हैं। जैसे कि लेखक अपने आप को भी कोरिलेट करके बताता है इसी चीज़ को, तो क्या बताता है देखिए कि बट ही हिमसेल्फ, लेखक अपने आप को बोलता है कि he himself is a rather aberrant member of the same order as the monkeys, while his mind is at the mercy of a number of chemical process in his body which he can understand but little and control hardly at all. Sorry, मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे लेखक अपने आप को नहीं बोल रहा, बल्कि लेखक जो है ना वो साइंटिस्ट्स को बोल रहा है, क्योंकि यहाँ पे साइंटिस्ट के बारे में बात हो रही है। और वो कहता है कि जैसा साइंटिस्ट ने बताया है कि जो छोट, अ, सौरमंडल के छोटे बड़े ग्रह हैं वो आपस में पड़ोसी हैं और अपना जो भी है क्या कहते हैं कि वो एक सिंपल लॉज पे डिपेंडेंट है, है ना, वो एक सिंपल लॉज को फॉलो कर रहे हैं। वैसे ही साइंटिस्ट भी जो हैं वो भी एक तरीके से क्या हैं, वो भी एक तरीके से मंकीज प्रजाति के हैं, क्योंकि हम भी मतलब इंसान ऑब्वियसली आदि मानव को कंसीडर करता है तो मंकीज को हम को रिलेट करते हैं। तो वैसे ही यहाँ पे भी कहा जा रहा है कि अपने आप को भी एक मेंबर बताते हैं, है ना, जो साइंटिस्ट है वो भी एक मंकी की प्रजाति के हैं। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि while he while his mind is at the mercy of a number of chemical process in the body, मतलब उनके शरीर में, उनके दिमाग में बहुत सारे केमिकल प्रोसेस चले जा रहे हैं, हुए जा रहे हैं, और जिसको हम समझ पाएँ ये काफ़ी मुश्किल है। तो उसी प्रकार सौरमंडल भी बस अपना चक्कर काटे जा रहे हैं सारे ग्रह, और वो सिंपल सिद्धांत पे ही वर्क कर रहे हैं, ठीक है। वैसे यहाँ पर को रिलेट करके बताना चाहा है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और फिफ्थ पैराग्राफ को पढ़ते हैं। लिखा है, in so far as it places all phenomena on the same emotional level, the scientific point of view may be called the God's eye view. मतलब अब तक जो भी हमने घटनाओं के बारे में बातें की, जो भी प्राकृतिक घटनाएं थी जिसके लिए हमने वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखा, तो वो सबको देखा जाए तो एक ही इमोशनल लेवल पे, यानी कि भावनात्मक स्तर पर उनको रखा जाए तो देखा जाएगा तो क्या होगा, जो जो भी Scientific Point of View हमने रखा ना, उनको हम ये भी कह सकते हैं गॉड्स आई व्यू, यानी कि भगवान की दृष्टिकोण, ईश्वर के दृष्टिकोण से वो बराबर ही हैं। क्योंकि देखिए जो चीज़ें पहले से एग्जिस्ट कर रही हैं, है ना, उनको उनको उनसे पहले साइंटिस्ट ने भी खोज निकाला है। मतलब साइंटिस्ट कुछ चीज़ें ऐसी भी खोज रहे हैं जो कि बाद में चलकर हमें पता चलता है हाँ ये तो बिल्कुल साइंटिस्ट ने सही कहा था और ऐसा हो रहा है। तो इस तरीके से इसको एक साथ लेकर चला जा सकता है कि हाँ जो भी साइंटिस्ट सोचते हैं एक तरीके से वो गॉड की ही दृष्टिकोण से है, है ना। आगे बोला जा रहा है कि बट, है ना, but it differs profoundly from that which religions have attributed to the Almighty in being ethically neutral. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये थोड़ा बहुत डिफर करता है, प्रोफाउंडली मतलब गहराई तक, है ना। विच रिलीजन हैव एट्रीब्यूटेड, अलमाइटी मतलब भगवान को बोला जाता है, ठीक है। और एथिकली न्यूट्रल इसका मतलब होता है कि नैतिक रूप से निष्पक्ष। तो कहा जा रहा है कि धर्मों ने ईश्वर को, है ना, जो नैतिक रूप से निष्पक्ष माना है ना, क्योंकि बहुत सारे धर्म है, उन्होंने, इनका कहना यही होता है ना, धर्म के लोग जो होते हैं वो कहते हैं कि नहीं यार हमारे भगवान जो है एक तरीके से पूरी तरीके से निष्पक्ष है, वो सबके लिए बराबर चीज़ें करते हैं, है ना। तो इसीलिए भगवान को निष्पक्ष मानते हैं और ये भी कहते हैं कि उनका दृष्टिकोण से ये जो Scientific Point of View है ना बिल्कुल अलग है, है ना।
Science can not determine what is right and wrong. देखिए यहाँ पे साफ साफ लफ्जों में बोला जा रहा है कि साइंस जो है ना वो ये पता नहीं लगा सकता कि कौन सी चीज़ सही है या फिर कौन सी गलत है, and should not try to, और वो उसकी कोशिश भी नहीं करेगा। बट तो साइंस करेगा क्या? It can work out the consequences of various actions but it can not pass judgement on them. फिर से बोला जा रहा है कि हाँ, साइंस ने क्या कहा कि क्या गलत है क्या सही है ये तो नहीं बताएगा और ना ही उसे करना चाहिए। यह जो है ना विभिन्न कार्यों के परिणामों का हिसाब लगा सकता है, परंतु उस पर अपना मत यानी जजमेंट नहीं दे सकता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे दिखाया जा रहा है कि the bacteriologist can merely point out that pollution of public water supply is likely to cause as many death as letting off a bomb in the public street. ये कह रहा है कि जिस प्रकार से जो एक बैक्टीरियोलॉजिस्ट, मान लें एक इंसान जो कि बैक्टीरिया की स्टडी करता है, यानी कि कुछ डॉक्टर को ही कंसिडर कीजिए, तो ये जो बैक्टीरियोलॉजिस्ट है ना वह जो है वह एक तरीके से जो कीटाणु विशेष विशेषज्ञ है वह केवल इतना ही बता सकता है कि सार्वजनिक जो कि मतलब पब्लिक वाटर जो सबको मिलता है ना, उसमें गंदगी से उतने ही लोगों की मरने की संभावना है जितना कि सार्वजनिक जगह पे किसी बम गिरने से हो सकता है ना, पब्लिक स्ट्रीट में बम गिरने से। तो ये कौन बता सकता है? ये वही बता सकता है जो स्पेशल उसकी स्टडी कर रहा है, साइंटिस्ट बता सकते हैं, राइट। बट ही इज़ नो, अब देखिए इसके बारे में बताया जा रहा है कि but he is no better equipped than anyone else in the position of the knowledge he has gained for determining whether these two acts are equally wrong. अब ये भी वो बताया जा रहा है कि परंतु है ना, अगर इसके जगह पे कोई अन्य व्यक्ति होता जिसको उससे अधिक ज्ञान प्राप्त नहीं किया है, है ना, बैक्टीरियोलॉजिस्ट से ज़्यादा उसको अच्छे से ज्ञान नहीं है, वैसे इंसान को, जैसे अब हम लोग को ही मान लीजिए, मान लीजिए हम बैक्टीरियोलॉजिस्ट नहीं हैं, तो हम इस आंसर को सॉल्व करने के लिए हम ऐसा नहीं बोल सकते थे कि हाँ हमें पता है कि कितने लोग मरेंगे। और ये दोनों जो हमने बताया बातें कि इतने लोग मरेंगे कि जैसे कि बॉम्ब गिरने के बराबर है, ये चीज़ें हम हम डिसाइड नहीं कर सकते, नॉर्मल लोग डिसाइड नहीं करते, ये सब चीज़ें वही डिसाइड करते हैं जो इसकी पूरी स्टडी करते हैं, यानी साइंटिस्ट लोगों को यहाँ पर महत्व दिया जा रहा है, राइट। फिर है कि the enemies of science alternately abuses abuse its exponents for being deaf to moral consideration and for interfering in ethical problems which do not concern them. फिर कहा जा रहा है कि देखिए ये सारी चीज़ें भी हम बार बार साइंस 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 के बारे में पढ़े जा रहे हैं, यानी कि बोल रहे हैं कि साइंटिस्ट अच्छे हैं, उन्होंने बहुत अच्छा कार्य किया है। अभी इसके कुछ एनिमीज़ भी हैं, यानी कि विज्ञान के जो शत्रु हैं, इंसान ऐसे जो विज्ञान को नहीं मानते हैं ना, ढोंगी पाखंडी जो होते हैं, उनको विज्ञान के शत्रु के रूप में देखा जा रहा है। और कहा जा रहा है कि जो विज्ञान के शत्रु है ना, ये भी जो भी यहाँ पे व्याख्यान किए जाते हैं उन सबको बारी बारी से बुरा बताते हैं, क्योंकि वे उनका कहना है कि नैतिक विचारों की ओर ध्यान नहीं देते हैं वो, और दूसरी ओर इसलिए कि वो उन नैतिक समस्याओं में हस्तक्षेप करते हैं जिनका कोई काम ही नहीं होता, जिनका कोई सरोकार ही नहीं होता है, वो उसमें हस्तक्षेप करते हैं, उनका बस यही काम है। Both of this criticism can not be right. अब इस तरीके से ये देखा जाए तो दोनों आलोचनाएँ जो हैं सही नहीं हो सकती है। ठीक है, चलिए आपको बहुत कुछ समझने को मिला। अब आगे पढ़ते हैं पैराग्राफ सिक्स में क्या लिखा है। Now the tendency of the average man has always been to dwell on the emotional and ethical side of case rather than on facts of the somewhat dull kind which interest the scientist. देखिए, तब थोड़ा सा नज़रिया चेंज होगा चैप्टर में और अब बात की जाएगी कि भाई साइंटिफिक पॉइंट्स ऑफ देखने से, मतलब साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू का एक अलग सेक्टर में, एक अलग आ, दुनिया में क्या मतलब होता है। तो देखिए यहाँ पे कह रहा है कि जो इंसान की प्रवृत्ति होती है, टेंडेंसी मतलब आ, सोचने की डायरेक्शन है ना, जिस तरीके से वो आदमी सोचता है उसको प्रवृत्ति बोलते हैं। तो जो सामान्य आदमी की प्रवृत्ति होती है ना, तो tendency of the average man has always been to dwell on. Dwell on का मतलब था विचार करते रहना। तो वो जो है ना हमेशा ऐसा सोचते रहता है इंसान, emotional and ethical side of a case. किसी भी केस का इंसान जो है ना इमोशनल टची होके सोचने लगता है, या फिर उसके लिए एथिकल यानी नैतिक पक्ष में आ जाता है इंसान। हम लोग भी अक्सर ऐसी चीज़ों में आप पड़ जाते हैं। अभी एक केस जो बताऊंगा उसमें सब कुछ क्लियर होगा। तो इंसान बिना फैक्ट जाने इन सब जगहों पे क्या हो जाता है, होता है ना कि आदमी फिसल जाता है और इमोशनल हो जाता है। तो ये जो चीज़ है ये साइंटिस्ट इसको पूरे सिरे से खारिज करते हैं। वो कहते हैं नहीं, इसमें ज़रूर कोई साइंटिस्ट साइंटिफिक कारण है जिस वजह से ऐसा हो रहा है, आपको इमोशनल होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि एग्जाम्पल है कि let me take two examples, the problem of the American Negroes and the problem of diseases. तो निग्रो का मतलब होता है, आपने देखा होगा जो काले व्यक्ति होते हैं सांवले कलर के, उनको निग्रो बोला जाता है। तो अमेरिका में निग्रोज को दूसरे हीन भावना से देखा जाता है। तो ये वाला केस लेते हैं और यहाँ पर देखिए हमारे मन में क्या आएगा कि हमें यार ऐसा नहीं होना चाहिए निग्रोज के साथ, आ, मतलब भेदभाव नहीं होना चाहिए, हम इमोशनली टच ही हो गए। लेकिन अब इसका क्या साइंटिफिक रीज़न है वो हमें अब इस पैराग्राफ में पता चलेगा। देखिए तो a large number of Americans hold that the Negro is definitely inferior to the white man. बहुत ज़्यादा मात्रा में जो अमेरिकन्स होते हैं, वाइट अमेरिकन्स, वो ऐसा सोचते हैं कि जो निग्रो है ना वो बहुत ही इंफीरियर क्वालिटी के हैं, यानी कि बहुत ही तुच्छ प्राणी हैं इन कंपैरिजन टू वाइट, ऐसा उनका मानना है। And should as far as possible he segregated from him, और वो चाहते हैं कि अपने आप को उन लोगों से दूर रखा जाए, मतलब अपने आप को अलग से उनसे अलग रखें या फिर उनको हम अपने आप से अलग करके रखें वो। Others believe that he should enjoy the same right, है ना। The biologist can not decide between them.
तो बात क्या आ रही है कि बड़ी संख्या में लोगों ने तो मानना है कि निग्रो लोग निश्चित रूप से अलग हैं निग्रो से, है ना, और जहाँ तक हो सके उनसे वो दूर ही रहें, लेकिन अन्य लोगों का विश्वास है कि उन्हें समान अधिकार प्राप्त होना चाहिए, ठीक है। और यहीं पे बोला जा रहा है कि जो बायोलॉजिस्ट हैं it can not decide between them, और ये जो जीव वैज्ञानिक जो हैं ये भी इन दोनों बातों के बीच में निर्णय नहीं दे सकता इंसान, है ना। तो कैसे पता चले भाई? तो he can point out that Negro's skull is more ape like than the whites, but his hairless skin less so and so forth. ये बोल रहा है बायोलॉजिकल अगर पॉइंट ऑफ व्यू से उन्होंने देखा तो पता चला कि निग्रोज की जो खोपड़ी होती है, मैंने सिर होता है, सिर का जो ढांचा होता है वो कुछ हद तक रिलेटेड है एप यानी लंगूर जैसे प्रजाति, यानी कि हमारे जो बंदर प्रजाति के वन मानुस कहते हैं ना, तो एप लाइक कहने से ये मत समझिएगा लंगूर, ये हो जाएगा वन मानुस को हम बोलते हैं। तो वन मानुस की आ, प्रकार की खोपड़ी होती है निग्रोज की, तो उनकी जो ये चीज़ है इन अमेरिकन से थोड़ी उनको अलग करती है, और साथ ही साथ उनकी जो बाल रहित त्वचा है वह भी एक तरीके से कम समान है, एक जैसे नहीं है मतलब। But he can not note the results of the two divergent political views as to the Negro. और ये भी बोला जाता है परंतु निग्रो के बारे में ये दो विपरीत राजनीतिक दृष्टिकोण के परिणाम के बारे में कुछ नहीं जान सकता है। कौन? बायोलॉजिस्ट जो है इन सब पॉलिटिकल मामले के बारे में क्या जानेगा, उसने तो अपना राय दे दिया कि साइंटिफिकली क्या अलग है दोनों में, ठीक है। In the country districts of the southern states, है ना, district of the southern states the birth rate of the Negro population exceeds the death rate. कहा जा रहा है कि जो दक्षिण राज्यों के देहाती इलाके हैं ना, उनमें निग्रो की जो जन्म दर है वो मृत्यु की दर से ज़्यादा है, ठीक है जी। फिर their high death rates are due to the fact that, मतलब बोला जा रहा है कि उनकी डेथ रेट इतनी ज़्यादा क्यों है, it is due to an environment suitable to a white man. मतलब ऐसा इसलिए है क्योंकि वो एनवायरनमेंट जो है वाइट मैन यानी कि अंग्रेज लोगों के लिए ज़्यादा सुटेबल है। They die of consumption and other diseases just as the white man dies on the west coast of Africa, the Negroes original home. और वैसे ही बोला जा रहा है कि इसी तरीके से अगर हम बात करें अमेरिकन्स की, कि वो भी दूसरी जगह पे जाएंगे तो नहीं जी पाएंगे, जैसे कि अफ्रीका के वेस्ट कोस्ट में जहाँ वो झेल ही नहीं सकते वैसी गर्मी। तो सब कुछ साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना चाहिए, ना कि हम इमोशनल टची होके। आई होप ये पैराग्राफ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला पैराग्राफ क्या है, seventh paragraph. So if you keep the Negro out of cars, factories and so forth, or frightened him away from contact with whites by an occasional lynching, you drive him back to the cotton fields where he lives healthily and breed rapidly. तो ये कह रहा है कि ये सब बातें जानने के बाद अगर जो इंसान है, हम लोग हैं, निग्रोस को अपने आप से अलग मानने लगेंगे, उनको निम्न वर्ग का समझने लगेंगे, उन्हें अपनी कार्स में नहीं बैठने दें, अगर उनको अपने फैक्ट्रीज में नहीं आने दें, ऐसे ऐसे बहुत सारी चीज़ों से उनको अगर हम अलग करते जाएंगे तो वो क्या होगा, वो डर कर क्या हो जाएंगे, ऐसा भी हो सकता है कि वो अपने कॉटन फील्ड्स की तरफ चले जाएं जहाँ पर वो बहुत हेल्दी रहते हैं और साथ ही साथ उनकी तादाद तो और भी बढ़ जाएगी। तो इस तरीके से ये गलत, अ, मतलब वे में भी जा सकता है, ठीक है। Thus creating a Negro problem for future generation. और इस तरीके से हो सकता है कि निग्रो जो हैं आगे चल के लोगों के लिए भी नुकसान का कारण बन, समस्या पैदा कर सकते हैं, क्योंकि निग्रो की भावी पीढ़ियां जो है वो समस्या पैदा कर सकती हैं। But if you extend the hand of friendship to him, you also infect him with your maladies. तो मेलेडीज क्या है? डिजीजेस को बोलते हैं, रोग को बोलते हैं। ये भी बोला जा रहा है कि लेकिन देखिए अब और भी प्रॉब्लम है, आप उनको अलग करोगे तब भी दिक्कत है, और अगर उनसे मित्रता करते हो तब भी दिक्कत है। क्यों? क्योंकि परंतु अगर आप उसकी ओर मित्रता का हाथ बढ़ाते हो तो आप उसे संक्रमित कर देते हो, और इसके लिए क्या होता है, besides establishing in your midst a reservoirs of disease germs, तो आप उसे हाथ मिलाते हो तो अपने आप को संक्रमित कर देते हो, और इसके अतिरिक्त आप अपने समुदाय में रोग कीटाणुओं का भंडार स्थापित करते हो। तो देखिए हर एक पहलू को Scientific Point of View से देखने में क्या-क्या चीज़ें निकल कर आ रही हैं। चलिए आगे देखते हैं अगले पैराग्राफ एट्थ को। लिखा है कि this results are quite typical of those obtained when our action is guided either by raw emotions of the political dogma rather than scientific thought. Dogma का मतलब जो होता है कि धर्म सिद्धांत, है ना, जैसे कि अनरीजनेबल बिलीफ्स जो होते हैं, लोगों की धारणाएं होते हैं, उसको डॉगमा बोलते हैं। तो इसका मतलब है, कहा जा रहा है कि ये जो परिणाम हैं उनके प्रारूप हैं ये, है ना, जो तब प्राप्त होते हैं जब हमारे कार्य जो हैं वैज्ञानिक विचारों की बजाय या तो कठोर भावनाओं से या फिर राजनैतिक गलत सिद्धांतों से निर्देशित किए जाते हैं। आप समझ पा रहे होंगे कि यही बोला जा रहा है कि ये, ये दुष्परिणाम हो सकते हैं जो आपने देखा अभी, मित्रता करोगे निग्रोज के साथ तब भी दिक्कत, नहीं करोगे तब भी दिक्कत। तो ये कब हो सकता है कि अगर ये सब चीज़ें हम कैसे जान सकते हैं, तो अगर हम इन कार्यों को कठोर भावनाओं से ना देखते हैं, ना फिर राजनीतिक गलत सिद्धांतों को ना फॉलो करें और इसे वैज्ञानिक विचारों के जरिए हम अगर जानें तो जाहिर सी बात है हम इन सब चीज़ों के दुष्परिणाम से बच सकते हैं। देखिए आगे क्या कहता है, the main biological effect of the American Civil War was to raise the Negroes death rate. जाहिर सी बात है जो बायोलॉजिकल, बायोलॉजिकल इफेक्ट की बात करें, है ना, जो कि अमेरिकी गृह युद्ध का मुख्य मतलब जैविक प्रभाव था, वो निग्रो की मृत्यु दर का बढ़ना था, है ना, and lower their birth rate, और ये भी था कि ताकि हम उनकी जन्म दर को भी कम कर दें।
So enormously that it was only between 1910 1920 that the number of Negroes in the United States increased as much as it had done in the decade before the Civil War. अब देखिए क्या हुआ, इस अमेरिकी गृह युद्ध का मुख्य जैविक प्रभाव निग्रो की मृत्यु दर का बढ़ना तो हुआ ही, और जन्म दर का गिरना इतना भारी हुआ था कि 1910 और 1920 के बीच अमेरिका में ही निग्रो की जनसंख्या बढ़कर उतनी हुई जितनी गृह युद्ध से पहले दशक में थी। तो ये थोड़ा गलत ही इम्पैक्ट पड़ गया। फिर the number of Negroes thus killed was far greater than the casualty list of the Civil War. तो इस प्रकार से जितने निग्रो मारे गए उनकी संख्या जो थी ना, वो गृह युद्ध में मरने वालों की सूची से कहीं अधिक हो गई। If tomorrow the colored population of the southern states but not the white were given free access to cheap whiskey and methods of birth control, the number of Negroes would probably begin to fall off. ऐसा माना जा रहा है कि मान लीजिए आप अगर दक्षिणी राज्यों में जो अश्वेत लोग रहते हैं तो, तो गोरों को ना देकर, है ना, कहा जा रहा है if tomorrow the coloured population of the southern state but not the white were given free access to cheap whisky, अगर उनको जो निग्रोज हैं उनको हम क्या देने लगे, जैसे मान लीजिए विस्की देने लगे, है ना, सस्ती विस्की देने लगे, उनके जन्म रोकने के ढंग आसानी से प्राप्त करा दिए जाए, तो संभवतः यह है कि निग्रो की जनसंख्या कम होने आरंभ हो जाएगी। Because I believe that there are many other political question both national and international whose sting would be removed by a similar consideration of biological fact. क्योंकि आ, मेरा विश्वास है कि कई अन्य राजनैतिक प्रश्न हैं, राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय हैं, जिनका हल इस प्रकार के जैविक तथ्यों पर विचार करके निकाला जा सकता है। तो देखिए इन सारी चीज़ों को भी Scientific Point of View से देखने से बहुत सारे रिजल्ट सामने आते हैं। चलिए आगे देखते हैं नाइन्थ पैराग्राफ कि our approach to the problem of disease is even less rational. तो रैशनल का मतलब बता दो होता है तर्क संगत, जिसको हम बोलते हैं बेस्ड ऑन रीजन। तो जो हमारा अप्रोच है, है ना, तो रोगों की समस्याओं के प्रति जो भी हमारा अप्रोच है वह भी आ, हमारे विचार और भी कम तर्कसंगत हैं, यानी कि वो रीज़न बेस्ड नहीं होते हैं। जैसे कि एग्जांपल है, I am not thinking of Christian scientist और spiritual healers, but of the average man और woman who has a certain belief in the result of modern medicine. मतलब मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ जो क्रिश्चियन साइंटिस्ट हैं या फिर स्पिरिचुअल हीलर्स, यानी कि कहते हैं ना कि कुछ लोग होते हैं जो कि आध्यात्मिक उपचार भी करते हैं, है ना, तो मैं उन पर विश्वास नहीं कर रहा हूँ, उनके बारे में नहीं सोच रहा हूँ, बट मैं सामान्य लोग के बारे में बोल रहा हूँ, औरत के बारे में बोल रहा हूँ जिनका एक निश्चित विश्वास होता है मॉडर्न मेडिसिन में आजकल, है ना, and even of a part of the medical profession itself, और मेडिकल प्रोफेशन पे भी विश्वास होता है। Serious illness in our self और our friends always rouses a good deal of emotion. Rouses मतलब उत्तेजित करना। तो कहा जा रहा है जो कि ये जो सीरियस है ना, एक तरीके से तो ये कह रहा है कि मान लीजिए आपके, आपके कुछ अपने लोगों को या फिर आपके दोस्तों को कोई अगर सीरियस इलनेस होता है तो ऑब्वियसली आपके अंदर बहुत सारा इमोशन जाग उठता है उनके प्रति, है ना। राउज मतलब उठना, तो आपके अंदर इमोशंस जाग उठते हैं। Now when we are emotional about a subject we feel a need to believe something about it. और जब कभी ऐसा होता है कि आप किसी के लिए इमोशनल हो जाते हो, टची हो जाते हो, तो जाहिर सी बात है आप उसके बारे में जो भी बातें होंगी ना विश्वास करना शुरू कर दोगे। एंड वी डू, है ना, and we do not care very much whether our beliefs are rational. और हम ये नहीं सोचेंगे कि हमारा जो है, जो सोचने का नज़रिया है या फिर हमारा जो बिलीफ है, है ना, विश्वास है, वो रैशनल है या नहीं, यानी कि तर्क संगत है या नहीं, बेस्ड ऑन रीजन है कि नहीं। The pre Christian attitude to disease was that it was a punishment from our some deity for a sin either of the sick person, his family और होल कम्युनिटी। देखिए एक बात क्या निकल के आ रही है, जो प्री क्रिश्चियन लोग थे, यानी कि ईसा से पहले जो लोग थे ना, ईसा से पहले के जो लोग थे, उनका ये धारणा था अगर किसी को बीमारी हो रही है तो भाई ये भगवान का दिया हुआ एक तरीके से आपको शाप है, पनिशमेंट है, है ना। या तो आपके परिवार में किसी ने पहले किया है या तो आपकी बीमारी जो है वो पूरी आपके समुदाय की वजह से हुई है। तो देखिए ऐसी ऐसी धारणाएं हैं, है ना। Jesus did not take this view, और जो भगवान है यीशु का यह दृष्टिकोण तो था ही नहीं ऐसा, लेकिन लोग सोचे जा रहे हैं। When asked concerning a man born blind, है ना, मान तो जब उससे एक आदमी के बारे में पूछा जो अंधा पैदा हुआ था, उसके बारे में पूछा गया भगवान से, तो देखिए उन्होंने क्या बोला है, who did sin, this man और his parents, that he was born blind. He replied, neither had this man sinned nor his parents, but that the works of God should be made manifest in him. यानी कि पाप किसने किया था, इस आदमी ने या फिर उसके माँ बाप ने किया कि यह अंधा पैदा हुआ? तो उन्होंने उत्तर दिया था कि न तो इसके आदमी ने ना ही पाप किया था, ना ही इसके माँ बाप ने, बल्कि इसलिए हुआ ऐसा कि ईश्वर की माया उस पर प्रकट हो सके। देखिए इस तरीके से धारणाएं लोग पालते हैं। This is not so unlike the attitude of the scientist who regards the case of disease as a manifestation of a natural law. तो ऐसा भाई अगर साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से फिर से इसको देखें तो बिल्कुल इसको सिरे से नकार देगा साइंटिस्ट जो है, वो बिल्कुल नहीं सोचेगा कि नहीं भाई ये बिल्कुल नेचुरल है, प्रकृति के नियम के अनुसार ऐसा नहीं हुआ है। Which can only be cured और prevented when research has revealed the working of the law in question. तो जिसका उपचार या फिर रोकथाम जो है तभी की जा सकती है जब इसका अनुसंधान द्वारा उस नियम के कार्य करने के ढंग का पता चला जाए। यानी कि अगर ये बीमारी है तो उस बीमारी के बारे में लोग रिसर्च करेंगे कि आखिर कहाँ से पैदा हुई, कैसे आई, कैसे लोगों में और प्रॉब्लम कर रही है, तो इस तरीके से कोई चीज़ निकल कर आती है, उसका रिजल्ट, उसका मतलब कहते हैं ना, उसकी बीमारी का हल।
तो ये सारी चीज़ें हैं। चलिए अगले पैराग्राफ में चलते हैं। लिखा है टेंथ पैराग्राफ में कि but many religious people still hold to the view which Jesus combated and those who believe themselves to be more enlightened are often in no better case. अब कहा जा रहा है कि इसका सबसे बड़ा कारण जो है ना, है ना, सॉरी, जो इसका बहुत सारे धार्मिक लोग का अब, अब भी वही दृष्टिकोण है जिसका यीशु ने विरोध किया था। यीशु यानी कि क्रिस्ट, जीसस क्राइस्ट को बोला जा रहा है, है ना, कि जिसका भगवान ने विरोध किया था। और वे भी जो स्वयं को प्रबुद्ध, मतलब प्रबुद्धि मानते हैं, जो बुद्धिमान लोग मानते हैं अपने आप को, वे भी प्रायः बेहतर नहीं हैं। हमेशा वो बेटर नहीं होते हैं हर केस में। वो भी कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें ट्रेडिशनल लेकर आते हैं कि नहीं यार, साइंटिस्ट अब जब सुनेगा तो उसको भड़क उठेगा, है ना, कि नहीं ये लोग बिल्कुल गलत बोल रहे हैं। फिर क्या है कि many believe that disease could be prevented by return to nature. I suppose that the first step in return to nature would be the discarding of clothes. अब देखिए क्या है इसका आ, मतलब लोगों के क्या है, कई लोग मानते हैं कि रोगों की जो रोकथाम है वो क्या है, प्रकृति की ओर लौटने से की जा सकती है। मतलब अगर रोगों की जो रोकथाम है, अगर आप नेचर के प्रति सजग हो जाइएगा, है ना, समझदारी से काम लेंगे तो आप रोग आपको नहीं होगा। ठीक है जी, चलिए अगर एक तरीके से मान लेते हैं, लेकिन ऐसा है कि मेरे विचार में, है ना, in my opinion I suppose that the first step in a return of nature, nature को रिटर्न अगर करना ही है तो आप क्या करो, अपने कपड़े उतारना होगा सबसे पहले, which would at once increase the mortality from pneumonia about a hundred fold, है ना। और अगर आपने कपड़े उतार दिए, क्योंकि कपड़े क्या है आपके नेचर से ही प्राप्त हो रहे हैं आपको, तो आपने कहा ना कि आपको बीमारी ठीक करनी है तो आप नेचर को सपोर्ट करो, नेचर को पे ऑफ करो। तो चलो मान लो मेरे हिसाब से कपड़े उतारना बेस्ट है। देखिए अब कपड़े उतारने से साइंटिफिक लॉजिक लगाई तो क्या प्रॉब्लम होगी, जैसे आप कपड़े उतारेंगे तो मॉर्टेलिटी यानी कि मृत्यु दर बढ़ जाएगी। क्यों भाई? निमोनिया से इंसानों का मतलब सौ गुना मृत्यु दर बढ़ जाएगा। लोग को कपड़े नहीं पहनेंगे, उनको निमोनिया होगा, बीमारी से मरने लगेंगे। Of course the phrase live according to nature is quite meaningless. तो इस तरीके से आप ये कह सकते हो ना कि भाई देखो, अगर आप नेचर को पे ऑफ करना शुरू कर रहे हो, उसे रिटर्न में देना शुरू कर रहे हो अपनी बीमारी ठीक करने के लिए, तो जाहिर सी बात है बिल्कुल मीनिंगलेस है। क्योंकि ये जो फ्रेज है लिव अकॉर्डिंग टू नेचर, है ना, ये भी बिल्कुल निरर्थक है, इसका भी कोई मतलब नहीं है। यानी कि जो कह रहा है ना प्राकृतिक ढंग से जियो, ये भी सही नहीं है। Civilized and savage man, health and sickness are equally parts of nature.
है ना। सभ्य और बर्बर इंसान, स्वास्थ्य और बीमारी प्रकृति के समान भाग हैं। Some feature of civilization are bad for health, but for all that, such statistics as are available show that civilized men live longer than uncivilized. तो इतनी सारी चीज़ें होने के बावजूद सभ्यता के कुछ लक्षण स्वास्थ्य के लिए खराब तो हैं, परंतु उसके बावजूद जो आंकड़े उपलब्ध हैं ना हमारे पास, उनसे यह स्पष्ट है कि सभ्य लोग जो होते हैं वो असभ्य लोग से अधिक समय तक जीवित रहते हैं। इसीलिए हमें सिविलाइज्ड रहकर ही अपने जीवन व्यतीत करना चाहिए। आगे है कि इलेवेंथ पैराग्राफ में the greatest causes of this have been the abolition of waterborne disease such as cholera and the general prosperity which has nearly banished underfeeding as a cause of ill health. तो इसका सबसे बड़ा कारण क्या है? हैजा। हैजा जैसे जो भी जल संक्रामक रोग है ना, उनका उन्मूलन और सार्वजनिक समृद्धि है जिसने खराब स्वास्थ्य के कारण जो थोड़ा सा पोषण मिलता है, अंडर फीडिंग, अल्प पोषण, उसको लगभग समाप्त ही कर दिया है, है ना। तो today in medical science is still advancing but it is becoming harder and harder to apply its result in practice. भाई मान लो, मतलब हमने ये मान लिया कि नहीं, चिकित्सा विज्ञान बहुत तरक्की कर रहा है, अग्रसर है, अपने आगे काम किए जा रहा है, परंतु उसके परिणामों का व्यवहार में लागू करना बहुत ही कठिन होता जा रहा है, लोग उसको फॉलो ही नहीं करते, है ना। ट्वेल्व पैराग्राफ है, the worst sufferers from diabetic can diabetes can regain full health and keep it in indefinitely by two और थ्री डेली इंजेक्शन। अब देखिए, अब बात आती है डायबिटीज़ वाले लोगों की, जिसको हम क्या कहते हैं, मधुमेह भी बोलते हैं। तो मधुमेह से जो बुरी तरह पीड़ित लोग हैं, अगर वो प्रतिदिन दो तीन इंजेक्शन ले ले तो अनिश्चित समय तक पूरा स्वस्थ माना जाएगा उनको, वो स्वस्थ रह सकते हैं। But they can not be get to realise this fact. लेकिन वो इस बात से, मतलब इस फैक्ट को रियलाइज नहीं करते हैं, है ना, उनको ये समझ ही नहीं आता बात। Because they have never been taught that their bodies are system obeying, obeying quite definition, definite laws, and a diabetic will no more work without insulin than a motor car without lubricating oil. तो देखिए, यही कहा जा रहा है कि देखिए, हम कितना भी डॉक्टर समझा लेते हैं कि भाई आपको ये चीज़ें अपने सिस्टम को ठीक रखने के लिए चाहिए, आपको डेली बेसिस पे ये करना है, तो वो इंसान नहीं करता है। क्यों? क्योंकि मतलब, और नहीं करने की वजह से क्या होता है, वो ज़िंदगी से हाथ धो बैठा है। क्योंकि भाई जो हमारा सिस्टम है ना, वो कुछ डेफिनेट लॉज पे चलता है, सिद्धांत हमारे बनाए गए हैं कि इस पे इसको फॉलो करना है। तो जाहिर सी बात है, डायबिटिक पेशेंट की बात की जाए तो जिस प्रकार एक कार जो है, मोटर कार जो है, लुब्रिकेटिंग ऑयल के बिना नहीं जिंदा रह सकता है, वैसे ही इंसान को जो डायबिटिक पेशेंट है उसको अगर इंसुलिन की मात्रा ना दी जाए तो वो भी जीवित नहीं रह पाएगा। A medical friend recently had to deal with two women brought in dying of diabetes to the hospital where he worked. अब देखिए, एक एग्जाम्पल बता रहा है लेखक अपने दोस्त के बारे में कि उसका डॉ-, दोस्त एक डॉक्टर था और उसके पास दो इन औरतों की ऐसे केस आई जो कि डायबिटीज़ से मर गई, लेकिन उनके अपने प्रॉब्लम की वजह से, वो मतलब लापरवाही कह लो। तो देखो क्या हुआ वहाँ पे।
Both had been treated before, उनका इलाज किया गया था उसी हॉस्पिटल में, and taught to inject themselves twice daily with insulin. उनको ये सिखाया गया था किस तरीके से अपने आप को इंजेक्शन देना है इंसुलिन के लिए, दो बार दिन में देना था, ठीक है जी। अब क्या हुआ कि but one had broken her syringe and had not trouble to replace it at once. देखिए अब क्या हुआ कि उसकी जो एक जन, एक जो औरत थी ना, उसकी जो सुई थी, है ना, जो इंजेक्शन थी उसको जो देना था, वो उसका एक तरीके से टूट गया एक बार। एक बार की बात है कि उसकी सीरिंज जो थी टूट गई और उसने मतलब आलस की वजह से, उसको परेशानी ना हो इस वजह से वो उसको रिप्लेस करने नहीं गई। चलिए दूसरे के बारे में जान लेते हैं। Other had neglected her injection for two days because she was coming to hospital in any case for another complaint. अब देखिए होता है कुछ लोगों का, अरे यार अभी क्या करें, अभी इंजेक्शन ख़त्म हो गई है, वैसे भी दो दिन बाद जाना ही डॉक्टर के पास, उस समय कर लेंगे। तो इस दूसरी औरत ने क्या सोचा कि दो दिन बाद मुझे डॉक्टर के पास जाना है, दो दिन की मेरी अभी सुई जो इंजेक्शन है वो ख़त्म हो गई है, दो दिन की बात तो है, जाएँगे तो फिर ले लेंगे, ऐसा करके उसने भी टाल दिया और इसके बाद उनकी मृत्यु हो गई इंसुलिन की घट जाने से। Attitudes like this are so common that the discovery of insulin has made no appreciable difference to the mortality in England from diabetes. अब वही देख लीजिए आप, क्या पता चला, भले ही कितना भी आविष्कार साइंटिस्ट ने किया, लेकिन लोगों की लापरवाही की वजह से, लोगों की Scientific Point of View से नहीं सोचने की वजह से ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठा। It has saved a few intelligent people but this that is all. यानी कि जो लोग समझदार हैं वही बच पा रहे हैं, लेकिन जो नहीं है वो तो भाई उनकी मृत्यु होनी निश्चित है। ठीक है, अब देखिए लास्ट पैराग्राफ है। If a definite cure for cancer is discovered in the next few years, it is unlikely that it will be simpler और safer affair than that of a diabetes. मतलब वही बोला जा रहा है कि इस तरीके से अगर देखा जाए, मान लीजिए फ्यूचर में कैंसर इलाज अगर मिल भी जाए, है ना, बहुत ईजी गोइंग वे में, तब भी इंसान जो है डायबिटीज़ की ही तरह उसको भी ट्रीट करेगा और उसको वो सरल व सुरक्षित मामला शायद ही हो। If so it will not have much effort on the mortality for several generations. अगर ऐसा हुआ भी तो कई पीढ़ियों तक मृत्यु दर पर अधिक अंतर नहीं पड़ेगा, क्योंकि लोग ही ऐसे हैं। In such a case, any given person can no doubt flatter himself on belonging to the intelligent minority who will be saved. ऐसी अवस्था में कोई व्यक्ति स्वयं को शाबाशी दे सकेगा कि वह उन समझदार लोगों की अल्पसंख्या का सदस्य है जो बच जाएगा शायद, है ना। But if what science arrive at is not a cure but a means of prevention, the case is even less hopeful. तो कहा जा रहा है परंतु अगर ऐसा हुआ, मान लीजिए कि यदि विज्ञान जो है उपचार के बजाय, है ना, उपचार करने के बजाय परहेज का पता चलाएगा, तो मामला और भी कम आशाजनक हो सकता है।
Experience has shown that in this respect individual's action is almost useless. कहा जा रहा है अनुभव से मतलब ये पता चला, एक्सपीरियंस से ये पता चला है कि, आ, ऐसे देश में जहाँ टाइफाइड एक तरीके से, सॉरी, यहाँ पे बताया जा रहा है कि experience has shown that in this respect individual action is almost useless, है ना। तो अल्पसंख्या, है ना, तो इंडिविजुअल एक्शन बोल रहे हैं ना कि जैसे ऐसे अनुभव से प्राप्त हुआ है, पता चला है कि जो इंसान सिंगल सिंगल वर्क करके, मतलब कुछ लोगों की वजह से अगर इंसान किसी चीज़ को ठीक करना चाह रहा है तो वो एक तरीके से व्यर्थ जाता है, क्योंकि सभी को इस चीज़ को फॉलो करना चाहिए ना। इंडिविजुअली अगर एक एक लोग, बहुत कम लोग की मात्रा में अगर करेंगे तो वो थोड़ी चीज़ें फ्रूटफुल नहीं होती है। तो वही बोल रहा है कि experience has shown that in this respectful individual action is almost useless in a country where, where typhoid fever is common. It is hard always to drink beer or wine, or personally to see that one's water is boiled. An annual inoculation evolves, involves a day's mild illness. तो कहा जा रहा है कि जितने भी अनुभव किए गए हैं उसके से देखा गया है कि ऐसे देश जहाँ पर टाइफाइड सामान्य है तो वहाँ पर सदा बियर या शराब पीना बहुत ही कठिन है, या फिर इस बात का ध्यान रखना कि पीने का पानी उबला हुआ है कि नहीं, या फिर जो एनुअल आपको वैक्सीनेशन पड़ती है उसमें केवल एक दिन का हल्का सा बुखार होता है कि नहीं, ये सारी चीज़ें देखना बहुत ही एक तरीके से कठिन है, है ना। अब आगे है कि typhoid infection can only be deal dealt with adequately by public control of the water supply, which involves no effort by individual citizens. तो टाइफाइड के संक्रमण से जो सार्वजनिक जलपूर्ति पर नियंत्रण करने से ही हम निपटारा पा सकते हैं, है ना, जिसमें आप जो नागरिक हैं, है ना, उनके व्यक्तिगत रूप से कोई प्रयास की आवश्यकता नहीं पड़ती है। Diphtheria, smallpox, measles and other airborne diseases could be stamped out by a public effort, but such an effort would involve the individual assistance and self-sacrifice of sick person and their relatives, and also international cooperation. अब बोला जा रहा है कि ये जो बीमारियां हैं, डिप्थीरिया, चेचक हो गया, खसरा हो गया और वायु से फैलने वाली जो बीमारियां हो गई, इन सबको जनता के प्रयास से समाप्त किया जा सकता है, परंतु ऐसे जो प्रयास हैं उसमें व्यक्तिगत सहायता व बीमार लोगों व उनके संबंधियों के त्याग की भी आवश्यकता है और इस तरीके से अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की भी आवश्यकता है हमें। It is impossible until people realize that microbes are every bit as real as foreigners and much more likely to kill one. तो ये तभी पॉसिबल हो सकता है जब लोग जो है ना इस बात को समझ जाएं कि जो ये माइक्रो, आपको क्या पढ़ रहे हैं, माइक्रोब्स जो होते हैं, है ना, जो जीवाणु जो होते हैं, उनको बिल्कुल विदेशियों की भांति समझें, क्योंकि वे किसी को भी मार सकते हैं, है ना। तो इस तरीके से लोग मतलब Scientific Point of View से लोग सोचना शुरू करें तो बहुत हद तक रोगों पे भी कंट्रोल किया जा सकता है। There will only arrive at a sane view regarding diseases as the result of general education on scientific lines, है ना। They will only arrive यानी कि वे लोग जो हैं इसी, उम, समझदारी का दृष्टिकोण व्या-, वैज्ञानिक ढंग से शिक्षा दिए जाने के फलस्वरूप ही अपनाएँगे इसको, है ना। जब तक हम एजुकेशन नहीं देंगे तो वो नहीं समझेंगे। The study of medicine apart from its scientific basis creates neurotics rather than scientist. जो इसकी पढ़ाई है, है ना, चिकित्सा का जो अध्ययन है, वैज्ञानिक ढंग के अतिरिक्त किसी और ढंग पर आधारित करने से वैज्ञानिकों की बजाय तांत्रिक रोगी बनेंगे, है ना। <laughs> तो वही बात है, अगर साइंटिस्ट ना रहें तो बहुत दिक्कत हो सकती है। अभी सॉरी मैंने एक पैराग्राफ नहीं पढ़ाया था, मैंने बोला वो लास्ट है, लेकिन ये लास्ट है। चलिए फोर्टीन पैराग्राफ पढ़ लेते हैं। लिखा है कि preventive medicine could be made into the moral equivalent of war, है ना। जो प्रिवेंटिव यानी कि निरोधक रोकथाम के लिए बनती है ना, तो जो निरोधक औषधियाँ होती हैं उनको युद्ध का नैतिक तुल्य बनाया जा सकता है, है ना। उनको मतलब युद्ध के माफिक समझा जा सकता है। It is already so far a few people. A colleague of mine was recently translating a French paper on chemotherapy when he came upon the phrase two par I enemy in reference to a deceased pharmacologist. तो कुछ समय पहले मेरा एक जो सहकर्मी था, मतलब लेखक अपने सहकर्मी के बारे में बता रहे हैं, जो कि कीमोथेरेपी पर फ्रांसीसी भाषा के एक लेख का अनुवाद कर रहा था वो इंसान, तब एक शब्द समूह की बात आई, शत्रु ने उसे मार दिया, ये वर्ड सेंटेंस आया। तो वह एक स्वर्गीय औषधि विशेषज्ञ के संदर्भ में था। तो उस पर वह बोला, I suppose, he said, that means that he died of an accidental infection. तो उसने इस पे बोला कि मेरे विचार में, अ, उस, वह संयोग से संक्रामक रोग से मर गया था। I undeceived him. The enemy in this case had been the German nation, but his attitude was typical of medical scientists today. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world. अब देखिए यहाँ पे जो पैराग्राफ था, इसके पहले जो भी मैंने चीज़ें डिस्कस की उसको एक बार फिर से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि यहाँ पे लेखक ये बताना चाह रहा है कि जो भी रोकथाम वाली औषधियाँ होती हैं उनको युद्ध का नैतिक तुल्य बनाया जा सकता है, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि एक इंसिडेंट यानी कि एक घटना घटी थी, अपने लेखक जो है अपने एक सहकर्मी के बारे में बता रहा है कि वह इंसान जो था ना, वो जो सहकर्मी था वो कीमोथेरेपी यानी कि जो कैंसर होता है तो उस समय एक इलाज किया जाता है कीमोथेरेपी, तो उस पर वो फ्रांसीसी भाषा में एक लेख का अनुवाद कर रहा था वो इंसान। तभी एक ग्रुप ऑफ वर्ड आया जिसको पढ़ा जाता है शत्रु ने उसे मार दिया, ऐसा लिखा हुआ था। देखिए ये फ्रांसीसी भाषा में लिखा था ट्यू पार आई एनिमी, तो इसका मतलब होता है कि शत्रु ने उसे मार दिया। तो अब एक, एक इंसान के बारे में था ये, वो लाइन जो था ना एक इंसान के बारे में था, लेकिन इंसान दूसरे लोगों को क्या पता चला कि ये लोग जो सोच रहे थे कि संक्रामक रोग से वह इंसान मर गया है, ऐसे लोग था। शत्रु किसको समझ रहे थे, यहाँ पे यही गलती दूर करनी थी कि लेखक ने इस गलती को दूर किया कि इस मामले में जो बात की जा रही थी शत्रु की ना, वो शत्रु कौन था, शत्रु जर्मन देश का था, लेकिन उसका जो दृष्टिकोण था बिल्कुल आज के वैज्ञानिकों जैसा था, है ना, scientist today. For we wrestle not against flesh and blood but against principalities, यानी कि क्योंकि हम जो है ना मांस रक्त से नहीं जूझते बल्कि राज्यों, शक्ति, अंधेरे के साथ, अंधेरे के शासकों के विरुद्ध युद्ध करते हैं। मतलब कहने का मतलब है हम इंसान जो है ना Scientific Point of View से ना सोचकर हम इसी पॉलिटिक्स में लगे रहते हैं कि हाँ यार ये तो शत्रु बोल रहा है, यहाँ पे मार काट ये वो, मतलब हर चीज़ में पॉलिटिक्स को ही अंदर घुसाया जाता है। तो उसे ना देखा जाए तो अगर हम Scientific Point of View से देखते हैं तो उसने कुछ गलत नहीं बोला था। Saint Paul thought that world was largely ruled by demons. Demons मतलब शत्रु या फिर, अ, जो पिशाच होते हैं उनको बोला जा रहा है। संत पॉल के विचार में जो दुनिया पर अधिकतर पिशाच राज्य करते हैं, we know better today and we demand the general adoption of the scientific point of view because in its absence human effort is so largely devoted to conflicts with fellow men in which one if not both of the disputants must inevitably suffer. यहाँ पे ये कहा जा रहा है ना कि अगर हम सामान्य रूप से वैज्ञानिक दृष्टिकोण को अपनाए जाने की मांग करते हैं, क्योंकि ऐसा क्यों लोग मांग कर रहे हैं क्या वैज्ञानिक दृष्टिकोण को अपनाया जाए, क्योंकि इसके बिना जो मनुष्य है ना उसकी शक्ति दूसरी मनुष्यों से झगड़ने में लगी रहेगी और जिससे क्या होगा, हम दोनों एक विवादी, अ, भंवर में फंसते चले जाएँगे और हम दोनों को ही हानि का सामना करना पड़ेगा। वही बात है कि Scientific Point of View से नहीं सोचोगे तो भाई कुछ हद तक लड़ाइयाँ होगी और आपस में ही हम लड़ कट के मर जाएँगे। It is only in times of disaster that the average man devotes a moment's thought to his real enemies, the rulers of the darkness of this world, from bacteria to cyclones. Until humanity adopts a scientific point of view, those enemies will not be conquered. तो यहाँ पे यही बोला जा रहा है एट द लास्ट कि केवल विनाश के समय है ना जनसाधारण अपने वास्तविक शत्रुओं के बारे में क्षण भर भी नहीं सोचता है, है ना, क्षण भर सोचता है, सॉरी। इस संसार के बुरे जो शासक हैं, जीवाणुओं से लेकर चक्रवात तक, जाहिर सी बात है ये नेचुरल फेनोमेना की बात की जा रही है, बैक्टीरिया टू साइक्लोन, जो भी ये प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं हमारे प्रकृति को, ये सब जो भी है ना, जब तक मानव जाति जो है वैज्ञानिक दृष्टि से नहीं अपनाती है तो वो एक तरीके से इनसे पराजित होते रहेंगे, है ना। तो इसी के साथ ये चैप्टर खत्म होता है। आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी। अगर फिर भी कोई क्वेरी है मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक SHARE SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay home stay safe. Thank you, thank you so much.